दोस्तों Study91 के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज आप सभी के समक्ष उत्तर प्रदेश पुलिस परीक्षा के लिए हिंदी की क्लास लेकर हाजिर हूं, जो कि अति संभावित प्रश्नों की श्रृंखला, और आज हमारी पंद्रहवीं क्लास है। जिन बच्चों ने पूरे लेक्चर नहीं देखे आप देख सकते हैं आज हमारा पंद्रहवां सेशन है। इसके पहले जो दस लेक्चर दिया गया दोस्तों उसमें प्रीवियस ईयर पेपर पर डिस्कस किया गया है। उसके भी पहले आपको जो है एकदम चैप्टर वाइज दोस्तों चीजें पढ़ाई गई हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाकर सारे वीडियोज देख सकते हैं। बाकी हमारे पास टेस्ट सीरीज वगैरह भी है, तो आप इसे भी ज्वाइन कर सकते हैं। फिलहाल आइए क्लास की बात करते हैं और सीधे अपने टॉपिक पर आते हैं। दोस्तों Study91 के प्लेटफॉर्म से आपकी अपनी हिंदी के लिए दोस्तों किताब भी लॉन्च किया गया और हमारा जो सुपर सेलिंग बैच है वो हिंदी इंडिविजुअल का बैच है। मैं कहता हूं बार बार आप बैच क्यों ज्वाइन करते हैं, ठीक है। हिंदी को एक बार पढ़िए और ऐसा पढ़ लीजिए कि भारत का कोई भी एग्जाम हो कहीं आपको डाउट नहीं होना चाहिए। तो ये शानदार सा बैच है, आप इसे हमारे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से ले सकते हैं। बाकी हमारी किताबें दोस्तों छह सौ चौंतीस पेज की किताब है, छह हजार सवाल, पूरे छत्तीस चैप्टर डिटेल में दिया गया है, तो मुझे लगता है आपके लिए शानदार बुक है दोस्तों, आप इसे ऑनलाइन परचेज कर सकते हैं। चलिए सीधे आते हैं अपने सवालों पर और पढ़ते हैं कि कौन कौन से सवाल हैं। ध्यान दीजिएगा, ऐसे ही सवाल बार बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो बहुत ध्यान से सोच समझकर आप जवाब दीजिएगा। आज सवाल थोड़ा सा और लेवल बढ़ा हुआ है, यानी और बेहतर सवाल है, ठीक है। लिख रहा है निम्न से कौन सा मात्रिक छंद है। जी हाँ दोस्तों, मात्रिक छंद का उदाहरण कौन सा है? अगर आप छंद के बारे में पढ़ते होंगे तो मुख्य रूप से छंद के दो भेद होते हैं, एक मात्रिक होता है, एक वर्णिक होता है। अच्छा, बहुत सारे बच्चे आ गए, आप कहेंगे सर हमने तो मुक्तक छंद भी पढ़ा है, तो ठीक है, अलग है, अपनी जगह है, ठीक है। तो आप याद रखिए, चलिए तीन ही मान लीजिए दोस्तों, मुख्य रूप से छंद के तीन भेद होते हैं। कौन कौन सा? तो एक होता है दोस्तों मात्रिक छंद, सबसे ज्यादा सवाल दोस्तों यहीं से आता है। दूसरा होता है दोस्तों वर्णिक छंद और तीसरा होता है दोस्तों मुक्तक छंद। ये तीन प्रकार के छंद होते हैं, इनको ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो कह रहा है कि कौन सा मात्रिक छंद है, याद रखिएगा दोहा भी मात्रिक छंद है, चौपाई भी मात्रिक छंद है, रोला भी मात्रिक छंद है। तो ये जो सभी ऑप्शन दिया दोस्तों ये मात्रिक छंद का ही उदाहरण है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। इसके अलावा मात्रिक छंद में और क्या क्या आता है दोस्तों, तो जैसे आप सोरठा के बारे में पढ़ते होंगे। अच्छा, दोहा में दोस्तों तेरह और ग्यारह मात्राओं पर यति होती है। चौपाई के प्रत्येक चरण में सोलह सोलह मात्राएं होती हैं। रोला दोस्तों यह सोरठा के बराबर होता है, मतलब इसमें भी ग्यारह और तेरह मात्राओं पर यति होती है। वर्णिक छंद की बात करें तो वर्णिक छंद में दोस्तों जैसे उपेंद्र वज्रा आता है, क्या आता है? उपेंद्र वज्रा आता है, ठीक है। मत्त गयंद आता है। इस तरह से जो आप छंद पढ़ते हैं, मत्त गयंद आता है। इस तरह से दोस्तों तमाम छंद होते हैं जो किसमें आता है दोस्तों, जो आता है वर्णिक छंद के अंतर्गत, ठीक है। तो मुख्य रूप से हमें देखना है किसके बारे में, हमें पढ़ना है दोस्तों मात्रिक छंद के बारे में। इस चीज को भी याद रखेगा, यहां मैंने मात्राओं के बारे में बताया आपको, ठीक है। आगे लिख रहा है अरविंद का समानार्थी शब्द क्या है। समानार्थी शब्द जो अरविंद के समान अर्थ देते हैं, तो अरविंद का अर्थ दोस्तों होता है कमल। क्या होता है दोस्तों? कमल। और जल की पर्यायवाची में अगर ज शब्द लग गया है तो यह भी दोस्तों कमल का पर्यायवाची हो जाएगा, तो जलज याद रखेगा। अग्रज दोस्तों किसे कहते हैं? अग्रज कहते हैं जिसका जन्म पहले हुआ हो, ठीक है, उसे अग्रज कहते हैं, ठीक है। जिसका जन्म पहले हुआ हो, ठीक है, जिसका जिसका जन्म, जन्म पहले हुआ हो, पहले हुआ हो, खास करके दोस्तों भाई के तौर पर इसे लिया जाता है, ठीक है, बड़े भाई के तौर पर लिया जाता है अग्रज, छोटे भाई को अनुज कहा जाता है। अनिल दोस्तों किसे कहा जाता है? तो अनिल हवा को कहा जाता है, जबकि अनल आपसे पूछ देता तब क्या बताते? अनल दोस्तों आग को कहा जाता है, ठीक है। इसी तरह से नाथ गलत जवाब हो जाएगा, तो जलज दोस्तों बिल्कुल सही है। याद रखेंगे कमल को और क्या कहते हैं? कमल को अरविंद कहते हैं, जलज कहते हैं, नीरज कहते हैं, तोयज कहते हैं, तोयज कहते हैं, तोयज कहते हैं, राजीव कहते हैं, सतदल कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? सतदल कहते हैं, पुंडरीक कहते हैं। ये सब किसके नाम दोस्तों? ये सब कमल का नाम है, यह भी याद रखेंगे, ठीक है। बहुत बढ़िया सवाल है, इसको ध्यान रखेंगे, ठीक है। बाकी और अच्छा अच्छा सवाल है, जैसे कुछ नया लिखिए, कमल को और क्या कहते हैं दोस्तों? जैसे परीक्षा में जो पूछा जाता है, परीक्षा में पूछा जाता है इंदीवर किसे कहते हैं, तो क्या बताएंगे? कमल को कहते हैं। कोकनद किसे कहते हैं? कोकनद किसे कहते हैं दोस्तों? कोकनद भी दोस्तों कमल को कहते हैं, ठीक है। तामरस किसे कहते हैं? तामरस, ठीक है, तामरस ये भी दोस्तों कमल को कहते हैं। सब कमल का नया पर्यायवाची है। उत्पल, ठीक है, उत्पल, ये सब कमल का पर्यायवाची दोस्तों। तो कुछ नई नई चीजें भी आप जानते रहिए तो ज्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ा जाए अगले सवाल पर। चलिए अगले सवाल पर आते हैं। अगला सवाल कह रहा है कि जिस वाक्य में कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है, कर्म के अनुसार क्रिया में परिवर्तन होता है, उस वाक्य को क्या कहते हैं? तो अगर कर्म के अनुसार परिवर्तन हो रहा है तो कर्मवाच्य हो जाएगा। अगर कर्ता की प्रधानता हो, कर्ता की प्रधानता हो, तब दोस्तों क्या होता है? तब वहां कर्तृवाच्य हो जाएगा। कर्म की प्रधानता होगी तभी तो परिवर्तन कर्म के अनुसार हो रहा है, ठीक है। तो याद रखेंगे यहाँ क्या हो जाएगा? कर्मवाच्य हो जाएगा, ठीक है। और जहां भाव की प्रधानता हो, भाव की प्रधानता, वहां क्या हो जाता है दोस्तों? भाववाच्य हो जाता है। क्या हो जाता है? भाववाच्य हो जाता है, ठीक है। तो इस तथ्य को भी आप याद रखेंगे बढ़िया से, ठीक है। संयुक्त वाच्य जैसा कोई होता ही नहीं, वाच्य का भेद ही नहीं। तो वाच्य के मुख्य रूप से तीन ही भेद हैं, वो ये तीनों हैं, इनको ध्यान में रखेंगे। अगला सवाल, चतुराई में कौन सा प्रत्यय है? हम सभी जानते हैं दोस्तों कि प्रत्यय हमेशा कहां लगता है? शब्द के अंत में लगता है। कहां लगता है दोस्तों? शब्द के अंत में प्रत्यय लगता है। तो जैसे यहां शब्द लिया दोस्तों चतुराई, तो चतुराई में मूल शब्द क्या है? तो मूल शब्द है दोस्तों चतुर। चतुर क्या यहां पर है? चतुर मूल शब्द है, और इसमें प्रत्यय क्या लग गया दोस्तों? आई, क्योंकि आई में बड़ी की मात्रा है तो आप भी बड़ी की मात्रा कीजिए, ये हो जाएगा आपका सही जवाब। तो आई नामक प्रत्यय हो जाएगा। हो सकता है कल को आई वाले प्रत्यय से दोस्तों और कई सारे एग्जाम्पल पूछ ले आपसे, जैसे अच्छाई शब्द आपने पढ़ा होगा, ठीक है, अच्छाई, अच्छाई पढ़ा होगा, जैसे आपने बड़ाई शब्द पढ़ा होगा, जैसे आपने भलाई शब्द पढ़ा होगा, ठीक है, ठीक है। ऐसे दोस्तों कई सारे ऐसे शब्द, जैसे चतुराई शब्द पढ़ा होगा, जैसे कुछ लोग तन्हा में जी रहे होंगे तो तन्हाई शब्द पढ़े होंगे, ठीक है, कुछ लोग जुदा में होंगे तो जुदाई शब्द पढ़े होंगे, ठीक है। तो इस तरह के जो शब्द होते हैं इसमें कौन सा प्रत्यय होता है? आई प्रत्यय होता है। मैं आपको यही बताना चाह रहा हूं, अब तो बता दोगे ना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, अगला सवाल देखते हैं, ठीक है। आगे देखिए, अच्छा ठीक है, तन्हा दोस्तों एक बार इसको स्टार लगाएगा, तन्हा जो शब्द है और जुदा, ठीक है, जुदा में भला, जैसे भला में आई प्रत्यय, ऐसे सोचते होंगे कि भला तो सब मूल शब्द हो गया, तो भलाई में क्या ई प्रत्यय करें या फिर जो है आई प्रत्यय करें, ठीक है, एक सवाल ये आता है, तो आप जरा इस पर दिमाग खर्च करिएगा, नहीं जवाब मिलेगा तो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, टेंशन मत लीजिए, पहले थोड़ा थोड़ा दिमाग आप भी लगाना शुरू कीजिए। अगला सवाल देखिए, आषाढ़ का एक दिन, ये बहुत पॉपुलर रचना दोस्तों, और किसकी रचना है? ये मोहन राकेश के नाटक का, का नाम है दोस्तों, और मोहन राकेश की दोस्तों ये पहली नाटक है, याद रखेंगे यह पहली नाटक है दोस्तों, याद रखेगा पहली बार जो उन्होंने नाटक लिखा, पहली नहीं पहला नाटक लिखिए, पहली सूट नहीं कर रहा है इस पे, ठीक है, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, ये इनका पहला नाटक है। और कब इसे दोस्तों लिखा गया था, तो उन्नीस सौ अट्ठावन में, तिरसठ में, उनहत्तर में या पैंसठ में, कब लिखा गया था? मोहन राकेश जी के द्वारा इस नाटक को लिखा गया था अट्ठावन में, उन्नीस सौ अट्ठावन में। चलिए ये तो ठीक है, आषाढ़ का एक दिन। और कौन कौन से सवाल मोहन राकेश जी के यहां से पूछा जा सकता है दोस्तों, तो आइए उसको नोट कर लेते हैं, ठीक है। इनकी एक और पॉपुलर रचना है दोस्तों, अंधेरे बंद कमरे में, आप याद रखेंगे क्या अंधेरे बंद कमरे में कई बार, अगर आप ये दो रचना भी याद रखते हैं तो परीक्षा में बहुत ज्यादा सवाल दोस्तों यहां से पूछा जाता है, ठीक है। इसके अलावा न आने वाला कल, यही है ना भाई, न न आने वाला कल, न आने वाला कल भी इन्हीं की रचना है। एक रचना और याद रखिएगा, अंतराल, ठीक है, अंतराल किसकी रचना दोस्तों? अंतराल भी मोहन राकेश जी की रचना है। लिख रहा इति धन आदि बराबर इत्यादि, इसमें कौन सी संधि दोस्तों? तो याद रखिएगा यहां यण संधि है, ठीक है, जहां अर्ध वर्ण आ जाते हैं दोस्तों वहां पर क्या होता है, गुण नहीं, गुण की पहचान है ए ओ अर। क्या है दोस्तों, गुण की पहचान क्या है? ए ओ ए ओ अर, ये गुण की पहचान है। दीर्घ की पहचान क्या है दोस्तों? बड़ा आ, बड़ा ई, बड़ा उ और बड़ा री, याद रखिएगा दीर्घ की पहचान है। या और याद रखिएगा यहां पर यण दोस्तों, इसके साथ अर्ध वर्ण का प्रयोग होता है तो यहां यण संधि हो जाएगा। अच्छा एक एक सवाल एक और लिखेगा दोस्तों, कांपता हुआ दरिया, अभी कब से दिमाग में चल रहा था, कांपता हुआ, कांपता हुआ दरिया, जी हाँ, बड़ा शानदार सी रचना दोस्तों, किसकी रचना है? यह रचना भी दोस्तों मोहन राकेश जी की रचना, याद रखेंगे, ठीक है। अच्छा कुछ और एग्जाम्पल देते हैं, जैसे परीक्षा में पूछता है दोस्तों स्वागत में कौन सी संधि है, तो क्या बताएंगे? स्वागत में होता है सुधन आगत, क्या होता है दोस्तों? सुधन आगत बराबर स्वागत, तो यहां भी दोस्तों यण संधि। मैं आपको कुछ अच्छा एग्जाम्पल देता हूं, जैसे पूछता है अन्वय में संधि, क्या पूछता है अन्वय में संधि, तो क्या बताएंगे? अनुधन अय, क्या होता है दोस्तों? अनुधन अय बराबर क्या हो जाता है? अन्वय हो जाता है, याद रखेंगे। इसी तरह से पूछता अभ्यर्थी में कौन सी संधि है, ठीक है, अभ्यर्थी, तो अभ्यर्थी में दोस्तों कौन सी संधि है? तो अभ्यर्थी में हो जाएगा अभिधन अर्थी, क्या हो जाएगा? अभिधन अर्थी बराबर क्या हो जाता है दोस्तों, अभ्यर्थी हो जाएगा। अभी मत करेगा, अभी करिएगा, ठीक है। इसी तरह से पूछता है पर्यटन में कौन सी संधि, पर्यटन, तो परिधन अटन हो जाता है। क्या हो जाता है, परिधन अटन बराबर पर्यटन हो जाता है, ठीक है। इसी तरह से पर्यावरण में संधि पूछता है, पर्यावरण, ठीक है, तो क्या हो जाता है दोस्तों, परि परिधन आवरण हो जाता है, परिधन आवरण। इन सब में दोस्तों क्या है, यण स्वर संधि पाई जाती है, इसे आप याद रखेंगे। प्रत्येक में प्रतिधन एक हो जाता है, जैसे इत्यादि दिया है, इसी तरह से प्रत्येक का होता है प्रतिधन एक। जो जो मेरे माइंड में आता जा रहा है मैं वो सब आपके सामने डिस्कस कर दिया। परीक्षा में यहां से बहुत ज्यादा सवाल पूछा जाता है, ठीक है, तो प्रतिधन एक हो जाएगा प्रत्येक, ठीक है। इसी तरह से आप चीजों को याद रखेंगे, ठीक है। मनवांतर पूछता, मनुधन अंतर बराबर मनवांतर हो जाता है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। आगे बढ़िए, कर वह दंड से बचना चाहता था इसलिए भाग गया, यह एक संयुक्त वाक्य, ठीक है। अच्छा, संयुक्त वाक्य की पहचान क्या है दोस्तों, तो हमने पढ़ा था लेकिन किंतु परंतु बंधु, लेकिन आ जाए कहीं पर, कहीं पे किंतु शब्द आ जाए, कहीं पे परंतु आ जाए, लेकिन किंतु परंतु बंधु नहीं, और इसलिए, ठीक है, और शब्द आ जाए, इसलिए शब्द आ जाए, तो क्या पहचान होता है दोस्तों, याद रखेंगे यहाँ पर संयुक्त वाक्य होता है। क्या होता है दोस्तों, संयुक्त वाक्य। और यहाँ क्या आया दोस्तों, यहाँ पर आया इसलिए, तो संयुक्त वाक्य हो गया। फिलहाल सिंपल सा चीज है कि संयुक्त वाक्य का सरल रूप बताना है, तो क्योंकि तो होगा नहीं, क्योंकि अगर आ जाएगा दोस्तों तो गड़बड़ हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि जहां लगता है ना, की वगैरह जहां लगता है वहां आ जाता है दोस्तों मिश्रित वाक्य। क्या आ जाता है दोस्तों, मिश्रित, ठीक है। दंड से बचने के लिए वो भाग गया, ये सही हो जाएगा। क्योंकि में आ जाएगा तो मिश्रित हो जाएगा, ये मैंने पहले आपको बता दिया, ठीक है, मिश्रित में चला जाएगा, ये ध्यान रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर दो जो है इस सवाल का बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। आगे बढ़िए, क्या आप भी घर जाएंगे, इसमें जो आप रेखांकित शब्द है दोस्तों वो क्या है, संज्ञा है नहीं, आप क्या दोस्तों विशेषण है नहीं, आप क्या है, सर्वनाम है, ठीक है। याद रखिएगा, कभी आपसे पूछे मैं, कभी आपसे पूछे तुम, कभी आपसे पूछे हम, कभी आपसे पूछे आप, तो ये सभी क्या होता है दोस्तों, ये सब सर्वनाम होते हैं, क्योंकि हम लोगों ने पढ़ा है कि संज्ञा के स्थान पर जिसका प्रयोग करते हैं वो क्या कहलाता है, सर्वनाम कहलाता है, ठीक है। और आगे आ जाइए, अगला सवाल कह रहा है कि शरणागत किसकी रचना है। बहुत अच्छी रचना दोस्तों, शरणागत और किसकी रचना है बताना है। लिख रहा है वृंदावन लाल वर्मा जी की रचना है, रायलोन की रचना है, उदय प्रकाश की रचना है, या चंद्रधर शर्मा गुलेरी की रचना है, ठीक है। इनके नाम में एक शब्द लिखिएगा गुलेरी, ठीक है, चंद्रधर शर्मा गुलेरी, ठीक है। एक आपके लिए सवाल रहेगा कि चंद्रधर शर्मा गुलेरी की किसी एक दो रचनाएं को नाम आप कमेंट करके जवाब देंगे, ठीक है। हालांकि ये जो शरणागत पूछ रहा दोस्तों, शरणागत किसकी रचना दोस्तों, ये वृंदावन लाल वर्मा जी की रचना, इनके रचना का नाम है शरणागत। इनकी एक प्रसिद्ध उपन्यास है दोस्तों, कई पार्ट में आई थी, दो तीन पार्ट में आई थी, झांसी की रानी।
याद रखेंगे दोस्तों, झांसी की झांसी की रानी। वैसे हम पढ़ते हैं झांसी की रानी नाम से दोस्तों एक और रचना है, वो सुभद्रा कुमारी चौहान जी का है, ठीक है, वो अलग बात है। एक और रचना दोस्तों जो हम पढ़ते हैं सुभद्रा कुमारी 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 चौहान जी की रचना का नाम क्या है दोस्तों? सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना का नाम क्या है दोस्तों? इनकी भी एक रचना दोस्तों झांसी की रानी, ठीक है, झांसी की रानी वो तो है ही है। इसके अलावा ये झांसी की रानी उपन्यास है, क्या दोस्तों? ये उपन्यास है और किसने लिखा है? वृंदावन लाल वर्मा जी ने लिखा है, ठीक है। इसी तरह से इनकी एक रचना और है दोस्तों मृग नयनी। क्या रचना दोस्तों? वृंदावन लाल वर्मा जी की एक रचना है जिसका नाम है मृग नयनी। कुछ और दिमाग पे जोर डालिए, और क्या पढ़ा था? बहुत अच्छी अच्छी रचना है, दो ही तीन रचनाएं जो बार बार, देखिए रचनाएं बहुत सारी हैं लेकिन दो ही तीन है जहां से बार बार सवाल पूछता है, इसलिए वो पढ़ना जरूरी है, ठीक है। तो एक और लिखेगा दोस्तों गढ़ कुंडार। क्या लिखेंगे? गढ़ गढ़ कुंडार, ठीक है, गढ़ कुंडार। एक हंसावली करके है कुछ, उसमें हंस वगैरह कहानी, मुझे पूरा नाम नहीं याद आ रहा है इसलिए मैं लिख नहीं रहा हूं, तो खाली ये दो तीन रचनाएं आप लिख लीजिए, ज्यादा ज्यादा बेहतर आपके लिए, ठीक है। लिख रहा है इनमें मूक का अनेकार्थक शब्द कौन सा नहीं है, जो नहीं हो बताना है। तो मूक का अगर यहां पर लिखा जाए मूक, ठीक है, तो मूक माने क्या होता है दोस्तों? गूंगा भी होता है, मूक माने चुप भी होता है, और मूक का अर्थ शांत भी होता है, ठीक है। याद रखेगा कई जगह पे दोस्तों शांत लोग जवाब देते हैं, लेकिन याद रखेगा विवश होगा। विवश माने क्या होता है दोस्तों? विवश कहा जाता है बधा हुआ। विवश किसे कहा जाता है दोस्तों? विवश किसे कहा जाता है? तो याद रखेगा बध्य, बध्य या बधा हुआ, उसे विवश कहा जाता है दोस्तों। यहां विवश अर्थ नहीं होगा, शांत हो सकता है, ठीक है, शांत सही है, मूक का अर्थ शांत होता है। अच्छा मान लीजिए इन तीन को ना दे करके कुछ और दे देता तो सर क्या दे देता? जैसे पूछ देता अवाक, क्या दे देता दोस्तों? अवाक। नहीं लोग कहते हो अवाक रह गया, ठीक है, या मूक की जगह एक शब्द दे देता मन मौन, ठीक है, या फिर इसकी जगह एक शब्द दे देता, क्या देता? चुप तो हो ही गया है, वाणीहीन लिख दूं, वाणीहीन, या लिख देता दोस्तों बेजुबान, क्या लिख देता? बेजुबान। तो ये सारे अर्थ भी होते हैं दोस्तों, इसे भी याद रखिए। तो दो तीन के बजाय आपके पास चार छह का कलेक्शन हो गया, ठीक है। इस तरह से आप पढ़ते रहिए ताकि हो सकता है कि परीक्षा में इस तरह के कोई ऑप्शन बना दे, तो पहले से अलर्ट रहना सीखे, ठीक है। आगे बढ़ा जाए अगले सवाल पर। चलिए लिख रहा है चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया है? ये थोड़ा लीक से हटकर सवाल आ गया दोस्तों। चूड़ी अच्छी थी में थी कौन सी क्रिया है या योजक क्रिया है? अभी तक दोस्तों आपने सिर्फ योजक चिन्ह पढ़ा था। क्या पढ़ा था दोस्तों? योजक चिन्ह पढ़ा था, जिसमें आप क्या पढ़ते हैं दोस्तों, जैसे रात दिन, रात और दिन के बीच में जहां दोनों पद की प्रधानता पाई जाती है वहां योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। जैसे कहीं पे लिखा सुख दुख, तो यहाँ योजक चिन्ह का प्रयोग होगा। जैसे कहीं लिखा माता पिता, तो यहाँ क्या होगा, योजक चिन्ह का प्रयोग होगा। खैर यहाँ पर योजक क्रिया के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। तो यहाँ जो थी है दोस्तों, थी को जनरली हम लोग पढ़ते हैं सहायक क्रिया। क्या पढ़ते हैं दोस्तों? सहायक क्रिया पढ़ते हैं, लेकिन यहां पर यह योजक क्रिया के रूप में है, इसको याद रखेंगे, ठीक है। ये क्रिया के जब आप भेद पढ़ेंगे, जैसे आप अभी तक पढ़ते हैं पूर्वकालिक क्रिया पढ़ते हैं, जैसे बच्चा दूध पीकर सो गया तो सो, सोआ बाद में, मतलब सोने का कार्य बाद में हुआ, पहले दूध पिया, तो दूध पीना क्या दोस्तों, पूर्वकालिक क्रिया हो गई, ठीक है। इसी तरह से आप प्रेरणार्थक क्रिया पढ़ते हैं, इसमें प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया, द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया मैंने बताया, जैसे पढ़ना से पढ़ाना और पढ़वाना, तो पढ़ाना और पढ़वाना क्या हो जाएगा, ये प्रथम प्रेरणार्थक क्रिया और द्वितीय प्रेरणार्थक क्रिया के उदाहरण है। उसी तरह से नाम धातु क्रिया आपने पढ़ा होगा, लाठी से लठियाना, बात से बतियाना, ठीक है, ये नाम धातु क्रिया हो जाएगा। उसी तरह से आप पढ़ेंगे तो योजक क्रिया का भी नाम आता है, आप पढ़िए और डिटेल में पढ़ने की जरूरत है। अब सोचिए सवाल के स्तर यहां तक पहुंच रहे हैं। लिख रहा है मन रे तन कागद का पुतला, ला गए बूंद बिनस जाई छिन में, गर्भ करे इतना क्या इतना, ठीक है। मतलब ये शरीर क्या है, कागज के पुतले के समान है। जैसे कागज का पुतला पानी में गलकर समाप्त हो जाता है, वैसे शरीर भी क्षण भर में क्या हो जाता है, नश्वर बन जाता है। इसमें कौन सा रस है दोस्तों, तो भक्ति रस नहीं दोस्तों, और श्रृंगार रस भी। भक्ति रस में याद रखेगा, भक्ति रस में भगवत विषय का क्या है दोस्तों, भगवत विषय का इसका क्या हो जाता है, भगवत विषयक, ये क्या हो जाता है दोस्तों, ये इसका अस्थाई भाव बनता है। क्या बनता है दोस्तों, यह इसका अस्थाई भाव बनता है। उसी तरीके से श्रृंगार रस में अस्थाई भाव क्या होता है दोस्तों, श्रृंगार रस का अस्थाई भाव रति होता है। करुण रस का अस्थाई भाव क्या हो जाता है, शोक हो जाता है। और शांत रस, यहाँ जो सही उत्तर है, शांत रस का अस्थाई भाव क्या होता है दोस्तों, निर्वेद होता है। क्या होता है, निर्वेद होता है। तो यही आपका जो है सही जवाब है, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल पर। अगला सवाल जो लिख रहा है वो दे रहा है कि कौन सी भाववाचक संज्ञा नहीं है। जो भाववाचक संज्ञा नहीं दोस्तों उसके बारे में बताना है। तो मनाही, विद्वता, सोना और खुशी। जो सोना है दोस्तों, यह सोना यानी स्वर्ण की बात हो रही है, ठीक है, स्वर्ण की बात हो रही है। जैसे सोना हो गया कहीं भी दोस्तों, आज जैसे आज सोना दिया, मान लीजिए कल को क्या दे दे आपके सामने, कल को चांदी दे दे, कल उसके बाद दोस्तों कभी तांबा दे दे, या फिर कभी मान लो लोहा वगैरह दे दे, ठीक है, तो कभी इस तरह के कुछ भी दे दे, तो याद रखेगा सभी किसके अंतर्गत आते हैं, ये सभी द्रव्यवाचक के अंतर्गत आते हैं। किसके अंतर्गत आते हैं दोस्तों, यह द्रव्यवाचक संज्ञा का उदाहरण है, न कि भाववाचक संज्ञा। हाँ, खुशी, खुशी मन में भाव होता है। विद्वता दोस्तों बहुत ज्यादा पढ़े लिखे को कहा जाता है, मनाही किसी चीज को मने करने के लिए होता है, तो ये सब हो सकते हैं भाव के लिए, लेकिन सोना जो दोस्तों ये भाववाचक संज्ञा नहीं है, ठीक है, ये द्रव्यवाचक है। दिए गए विकल्पों में से गोष्ठी का पर्यायवाची क्या है, ठीक है, गोष्ठी, गोष्ठी का मतलब कलेवर होता है, काया होता है, कोष होता है, नहीं दोस्तों गोष्ठी का मतलब होता है सभा। गोष्ठी का मतलब क्या होता है दोस्तों, गोष्ठी का मतलब होता है सभा, सभा का मतलब होता है दोस्तों सम्मेलन, ठीक है, सम्मेलन, ठीक है। या हम इसको और क्या नाम दे सकते हैं, जैसे जहां कई लोग बैठकर महफिल जमाते हैं, ठीक है, तो हम इसे महफिल भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, महफिल भी बोल सकते हैं, गोष्ठी बोल सकते हैं, सम्मेलन बोल सकते हैं, जलसा बोल सकते हैं, जलसा बोल सकते हैं, समाज बोल सकते हैं, समाज भी कर सकते हैं, समाज भी इसका क्या है, एक समानार्थी हो जाएगा, ठीक है। या मजलिस बोल सकते हैं, मजलिस, ठीक है।
मजलिस बोल सकते हैं, या और क्या बोल सकते हैं दोस्तों, सभा स्थल भी बोल सकते हैं। क्या बोल सकते हैं, सभा स्थल। तो इसे कई नामों से जाना जा सकता है, इस तरह से आप इसे भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे देखिए, अगला सवाल लिख रहा है किस वाक्य में प्रश्न सूचक चिन्ह का सही प्रयोग हुआ, ठीक है। प्रश्न सूचक चिन्ह का जहां सही प्रयोग हुआ है, कर हम आज से हम आज क्या से क्या हो गए, ठीक है। ये प्रश्नवाचक वाक्य नहीं दोस्तों, गलत है। क्या वह घर तुम्हारा ही है, ठीक है, क्या वह घर तुम्हारा ही है, तो सामने वाला बताएगा हाँ मेरा ही है, ठीक है। तुमने क्या कहा सो मैंने नहीं सुना, नहीं अपना नाम बताओ, ठीक है। जो सही जवाब है मेरे हिसाब से वो होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर दो। हो सकता है कि आप सभी कंफ्यूजन में आके गलत जवाब दे दें, लेकिन बहुत अलर्ट रहने की जरूरत है ऐसे सवालों में, ठीक है। ऑप्शन दो ही सही होगा। रसोई घर में दोस्तों कौन सा समास है, तो मान लीजिए यहां पर लिखा है दोस्तों रसोई घर, क्या लिखा है, रसोई घर, ठीक है। तो आप इसका जब समास विग्रह करेंगे, क्या करेंगे, जब आप इसका समास विग्रह करेंगे तब आपको जवाब क्या मिलेगा, तब आपको जवाब मिलेगा रसोई के लिए घर। क्या मिलेगा, रसोई के लिए, रसोई के लिए घर, ठीक है। तो याद रखेगा दोस्तों ये आपका सही जवाब हो जाएगा। के लिए मतलब क्या हो जाएगा, तत्पुरुष, और तत्पुरुष में भी क्या याद रखेगा, यह संप्रदान तत्पुरुष का एग्जाम्पल है। किसका दोस्तों, यह संप्रदान तत्पुरुष का एग्जाम्पल है। तो ऑप्शन नंबर चार जो है दोस्तों ये आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, ठीक है। आई बात समझ में, कहीं डाउट नहीं है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। ध्यान दीजिएगा, Study91 के प्लेटफॉर्म से आ, के अलावा एक नया प्लेटफॉर्म उन्होंने लॉन्च किया जिसका नाम है study ninety one pro dot com. जी हाँ, इस प्रो पर दोस्तों Study91 प्रो पर एक बार आप विजिट कीजिए, Study91 प्रो पर। जी हाँ, प्रो नाम का एप्लीकेशन भी आ गया और डॉट कॉम नाम की वेबसाइट भी आ चुकी है। यहाँ टेस्ट सीरीज दिया गया है, आप अलग अलग परीक्षा के लिए टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं बहुत ही कम प्राइस में। टेस्ट सीरीज से फायदा क्या मिलेगा आपको, मिलेगा मॉक टेस्ट, आपको मिलेगा sectional test, previous year, current affair और पूरा मिलेगा सोल्यूशन के साथ, ठीक है। यानी क्वेश्चन और सोल्यूशन दोनों चीजें मिलेंगी, तो ये बहुत शानदार सा है, आप आइए एक बार ज्वाइन करके देखिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले सवाल पर आते हैं। लिख रहा गंगा हिमालय से निकलती है, ठीक है, गंगा हिमालय से निकलती है, तो ये जो से है दोस्तों किस कारक में है, देखिए जो से का प्रयोग होता है दो तरह से होता है दोस्तों। एक तो माध्यम के रूप में से का प्रयोग होता है, जैसे नितिन सर कलम से लिखते हैं, तो जब माध्यम के रूप में हो तो कर्ता ने कर्म को करण से, तब यहां पर क्या आ जाएगा दोस्तों, करण कारक होगा। और जब दोस्तों इसका प्रयोग अलगाव के रूप में हो, अलगाव के रूप में हो, तब हमेशा जवाब क्या होगा दोस्तों, अपादान कारक होगा, ठीक है। तो यहां क्या है दोस्तों, अपादान कारक होगा, क्योंकि गंगा हिमालय से अलग हो रही है, ठीक है। जैसे पेड़ से पत्ते गिरते हैं, पेड़ से फल गिरते हैं, ठीक है, गंगा हिमालय से निकलती है, ठीक है। सीमा कुत्ते से डरती है, डरना, शर्माना, लजाना, इसमें भी क्या होता है दोस्तों, कहीं भी भाव समझिएगा, अपाद अपादान दोस्तों अलगाव के अलावा याद रखिएगा कहीं डरने का मामला हो, कहीं शर्माने का मामला हो, कहीं लजाने का मामला हो, कहीं लजाने का मामला हो, कहीं भय का मामला हो, तो ऐसे में भी क्या होता दोस्तों, अपादान कारक होता। आप जाइए विस्तार से पढ़िए, मैंने पढ़ाया है, आप पढ़ेंगे तब आपको मिलेगा चीजें, ठीक है, या तो फिर आप ये किताब ले लीजिए तो चीजें आपको मिल जाएंगी, ठीक है। आगे बढ़िए, रात भर जागना स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। जो भर दिया दोस्तों, वैसे तो भर को हम क्या कहते हैं, वैसे तो भर को हम निपात कहते हैं, लेकिन निपात के लिए कोई ऑप्शन दिया नहीं, तो ऐसे में क्या हो जाएगा दोस्तों, इस भर का संबंध इस रात से है तो संबंध सूचक अव्यय हो जाएगा, विशेषण भाववाचक और समुच्चय बोधक नहीं, क्या हो जाएगा दोस्तों, संबंध सूचक अव्यय के अंतर्गत आएगा, ठीक है। हालांकि जो अव्यय आप पढ़ते हैं दोस्तों उसमें आप चार चीजें पढ़ते हैं, क्रिया विशेषण पढ़ते हैं, एक संबंध सूचक पढ़ते हैं, एक समुच्चय बोधक पढ़ते हैं और एक विस्मयादि बोधक पढ़ते हैं। चार प्रकार होते हैं, इसको भी आप याद रखेंगे, ठीक है। अगले सवाल पर आइए, कह किसी कार्य के लिए दी जाने वाली आर्थिक सहायता क्या कहलाती है दोस्तों? किसी कार्य के लिए दी जाने वाली जो आर्थिक सहायता होती है इसी को अनुदान कहते हैं। क्या कहते हैं? अनुदान, ठीक है। अनुदान मतलब ग्रांट भी होता है और अनुदान का एक तात्पर्य दोस्तों सब्सिडी भी होता है। क्या होता है दोस्तों? सब्सिडी भी होता है। तकावी दोस्तों याद रखेगा, तकावी एक तरह का ऋण होता है दोस्तों। क्या होता है दोस्तों? एक तरह का ऋण होता है। और यह किस प्रकार का ऋण है दोस्तों? तो याद रखेगा यह एक प्रकार का कृषि ऋण होता है जिसकी शुरुआत मोहम्मद बिन तुगलक ने किया था। किसने किया था दोस्तों? मोहम्मद बिन तुगलक ने इसकी शुरुआत किया था। इसी के द्वारा एक नया डिपार्टमेंट बनाया गया था दोस्तों, दीवान ए कोही। क्या बनाया गया था दोस्तों? दीवान ए कोही, अलग से कृषि विभाग बनाया गया था। उसी के तहत दोस्तों किसानों को यह तकावी ऋण दिया जाता था, ठीक है। और दक्षिणा किसे कहते हैं दोस्तों? तो याद रखेगा धार्मिक कार्य, धार्मिक कार्य कार्य करने के फल स्वरूप दी जाने वाली मुद्रा के फल स्वरूप के फल स्वरूप फल स्वरूप दी जाने वाली मुद्रा, दी जाने वाली वाली मुद्रा क्या कहलाती दोस्तों? याद रखेगा इसे दक्षिणा कहते हैं। बाकी ऋण तो आप जान ही रहे हैं दोस्तों, किसी से उधार लेना ही ऋण होता है, ठीक है। तो यहाँ अनुदान होगा। करा च वर्ग की ध्वनियां कौन है दोस्तों? तो वर्ष से वर्ण बिल्कुल नहीं है। वर्ष में क्या होता है, जितना कठिन है उतना सरल लिखेगा। स र ल ज, क्या लिखेंगे दोस्तों? स र ल ज। मुख्य रूप से दोस्तों ये चार चीजें आप याद रखेगा। इसे क्या कहते हैं? वर्ष वर्ण कहते हैं। बाकी दंत में क्या कहता है, जो दांत वाले आ जाते हैं, जैसे त आता है, त थ द ध और न। तालव्य में क्या आ जाता है दोस्तों? यहाँ च वर्ग आ जाता है, तो आ जाएगा च छ ज ज झ और इ, ठीक है। और कंठ में क्या आ जाता है दोस्तों? तो आ जाएगा क ख ग घ और अंग, ठीक है। ये आप याद रखेंगे। तो यहाँ जो च वर्ग के बारे में पूछ रहा तालव्य के बारे में, तो यहाँ पर आप याद रखेगा ये च वाले वर्ग में आएंगे, ठीक है। तो च छ च च जो होते हैं दोस्तों ये इसमें आते हैं, ठीक है, इसको भी याद रखेगा। बाकी और चीज अगर पढ़ने का मन हो, जैसे अंतस्थ पूछता है परीक्षा में, क्या पूछता है दोस्तों? अंतस्थ पूछता है, तो अंतस्थ में क्या आता है? य र ल और व। इसी तरह से दोस्तों ऊष्म, ऊष्म पूछता है, ऊष्म या उष्ण, ठीक है। तो याद रखेंगे स ख, स, ह, ये होता है दोस्तों, ठीक है, इस तरह से याद रखेगा। इसी तरह से क से लेकर म तक जो होता है दोस्तों, इसको क्या कहते हैं, इसको स्पर्शी व्यंजन कहते हैं। क्या कहते हैं, स्पर्शी भी कहते हैं और वर्गीय व्यंजन भी कहा जाता है। ये भी कहा जाता है क से लेकर म तक के जितने भी होते हैं सब, ठीक है। पांच पच्चे पच्चीस हो गए, पच्चीसों को कहा जाता है, ठीक है। आगे बढ़िए, लिख रहा निम्नलिखित में से पुल्लिंग शब्द कौन सा है, ठीक है। पुल्लिंग की पहचान करनी है तो नदी तो दोस्तों क्या हो जाएगा दोस्तों, नदी तो स्त्रीलिंग का बोध कराता है, स्त्रीलिंग का बोध कराता है, बट नदियों में याद रखेंगे ब्रह्मपुत्र नदी जो है दोस्तों ये पुल्लिंग का बोध कराती है, ठीक है। ब्रह्मपुत्र क्या मानते हैं दोस्तों, इसको पुल्लिंग माना जाता है अपवाद स्वरूप, ठीक है। वैसे नदियों के नाम स्त्रीलिंग होते हैं। पानी भी दोस्तों, पानी अच्छी अच्छा पानी होता दोस्तों, तो यहाँ पानी क्या हो जाएगा दोस्तों, पुल्लिंग हो जाता है। पानी क्या दोस्तों, पानी पुल्लिंग हो जाता है। इलायची क्या दोस्तों, इलायची मसालों के नाम दोस्तों प्राय स्त्रीलिंग होते हैं और प्यास भी दोस्तों स्त्रीलिंग हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर दो जो है इस सवाल का सही जवाब है। और देखिए चेहरे पर हवाइयां उड़ना, इसका अर्थ क्या है, तेजी से चलना नहीं, घबरा जाना। तेज, जैसे अगर चोर पकड़ा जाए तो चेहरे की हवाइयां उड़ जाती हैं, कोई गलत काम करते हुए अगर आप पकड़े जाएं तो चेहरे की हवाइयां उड़ जाती है, इसका मतलब आप घबरा जाते हैं, ठीक है। ये इसका तात्पर्य दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर दो जो है इस मुहावरे का सही अर्थ हो जाएगा। आगे बढ़िए, आजकल भारत की जनता भी अधिकाधिक शिक्षित हो गई, अधिक से अधिक शिक्षित हो गई है। ये जनता क्या दोस्तों, तो जनता क्या है, ये सदैव एक वचन के अंतर्गत आती है। किसमें आती है दोस्तों, जनता जो शब्द है यह सदैव एक वचन के अंतर्गत आता है। ये भी आपको दोस्तों डिटेल में पढ़ाया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कर यदि मैं आगरा जाता तो ताजमहल देखता, इसमें कौन सा काल है, सामान्य तो है नहीं, भविष्य भी नहीं है, यह दोस्तों हेतु हेतुमत भूतकाल, ठीक है। हेतु हेतुमत में भूतकाल में क्या होता है, जहां क्या हो, डिपेंडेंसी हो, जहां वाक्यों में निर्भरता हो, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, हेतु हेतुमत भूतकाल। कि मैं आगरा जाता तो ताजमहल देख लेता, वर्षा होती तो फसल अच्छी होती, मैं स्टेशन पहले पहुंचता तो ट्रेन मिल जाती, हाँ, इस तरह से जहां डिपेंडेंसी होगा दोस्तों वहां क्या हो जाएगा, हेतु हेतुमत भूतकाल हो जाएगा। इसको आप ध्यान में रखेंगे। तो ऑप्शन नंबर तीन जो है दोस्तों इस सवाल का सही जवाब है। लिख रहा दिए गए विकल्पों में से कृपण का विलोम बताइए, ठीक है। कृपण, तो कृपण का विलोम पूछा है ना, कृपण माने होता है दोस्तों, कृपण का अर्थ क्या होता है पहले ये समझिए। कृपण का अर्थ होता है कंजूस, क्या होता है दोस्तों, कंजूस। तो इसका विलोम क्या हो जाएगा दोस्तों, उदार हो जाएगा, तंग दिल मत करेगा, ठीक है। क्या हो जाएगा दोस्तों, उदार हो जाएगा, ठीक है, उदार कृपण का, ठीक है। आगे देखिए, इसी तरह से एक शब्द देता दोस्तों कृतज्ञ, क्या देता है, कृतज्ञ, और इसका विलोम पूछता तो क्या बता देते, तब बताते कृतघ्न। क्या बताते दोस्तों, कृतघ्न, ठीक है। जो उपकारों को मानता हो कृतज्ञ है, जो उपकारों को न मानता हो उसे कृतघ्न कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों, जो उपकार मानता हो, जो उपकार उपकार मानता हो उसे क्या कहते हैं, कृतज्ञ, ठीक है। जो उपकार न मानता हो, जो उपकार न मानता हो, उसे क्या कहते हैं दोस्तों? उसे कहते हैं कृतघ्न, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। अल्पज्ञ का क्या हो जाएगा? अवज्ञ नहीं, अवज्ञा होना चाहिए। अवज्ञा का विलोम क्या हो जाएगा? आज्ञा हो जाता है। कृतज्ञ का विलोम क्या हो जाता है दोस्तों? कृतघ्न हो जाता है। क्या हो जाता है? कृतघ्न हो जाता है। अल्पज्ञ का क्या हो जाएगा? सर्वज्ञ हो जाएगा, ठीक है। अल्पज्ञ यानी कम जानने वाला, सर्वज्ञ मतलब सब कुछ जानने वाला। और अभिज्ञ का क्या हो जाता है दोस्तों? अनभिज्ञ हो जाता है, ठीक है। तो ये करिएगा, इस प्रकार आपका सही जवाब क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर तीन बनेगा। हाँ देखिए मेरी क्लास में रफ्तार खूब मिलेगा। मैं रफ्तार में क्यों लेके चलता हूं, उसके पीछे रीजन ये है कि आज जितना रफ्तार आप सीखे रहेंगे यही रफ्तार परीक्षा में बनाएंगे, ठीक है। जब आज ही आप रफ्तार में काम नहीं कर पाएंगे तो परीक्षा में कैसे कर पाएंगे भाई? डेली प्रैक्टिस हमारी उसी स्पीड से होनी चाहिए ना, इसीलिए मैं बाकी बातचीत नहीं करता हूं आपसे, आपका हालचाल नहीं पूछता हूं, मान के चलता हूं चाहे आप जैसे स्थिति में होगे सही होगे, आपको और बेहतर स्थिति बनानी है। जब आप अधिकारी बन जाएंगे, आप जो सोच रहे हैं जब वो पूरा हो जाएगा आपकी सोच, तब जाके परिवर्तन होगा। आज हमें चिंता करने की क्या जरूरत है। चलिए लिख रहा है राजभाषा आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? तो प्रथम अध्यक्ष कौन थे दोस्तों? बीजी खेर, ठीक है। क्या नाम था दोस्तों? याद रखेगा बाल गंगाधर खेर, ठीक है। और जीबी पंत दोस्तों, जीबी पंत दोस्तों, जीबी पंत मतलब क्या हो गया दोस्तों? जीबी पंत, अरे वो थे ना गोविंद बल्लभ पंत, ये उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थे। क्या थे दोस्तों? उत्तर प्रदेश के, उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री का नाम है, ठीक है, मुख्यमंत्री रहे, इसको याद रखेगा। जवाहरलाल नेहरू दोस्तों भारत के प्रथम प्रधानमंत्री थे, भारत के, भारत के प्रथम, प्रथम प्रधानमंत्री थे, ठीक है। और आमिर खुसरो दोस्तों, आमिर खुसरो ने सात सुल्तान का काल देखा। क्या देखा? सात सुल्तान का काल देखा था, ठीक है। इसे हिंद का तोता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हिंद का, हिंद का तोता कहा जाता है। और तबले का आविष्कारक कहा जाता है। तबले का, तबले का आविष्कारक कौन है दोस्तों? आविष्कारक कौन है? तो इन्हें ही कहा जाता है आमिर खुसरो को। फिलहाल आपके लिए जो सही जवाब होगा बीजी खेर हो जाएगा, याद रखेंगे। एक चीज और दोस्तों, बीजी, ये जो राजभाषा आयोग का जो बीजी खेर को अध्यक्ष बनाया गया दोस्तों, अध्यक्ष कब बनाया गया था? तो 1955 में दोस्तों अध्यक्ष बने थे, 55 में अध्यक्ष बने थे। और रिपोर्ट इन्होंने कब दिया था? 1956 में अपनी रिपोर्ट दिया था, ये आप याद रखें। 1956 वही साल है जिस साल कंपनी एक्ट आया था और सत्तावन में भीमराव अंबेडकर जी का देहांत हो गया, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द पुल्लिंग है वो बताइए। पुल्लिंग इच्छा दोस्तों क्या दोस्तों? इच्छा तो स्त्रीलिंग शब्द है, ठीक है। हमें इच्छा क्या दोस्तों? स्त्रीलिंग है। राष्ट्र जो शब्द है दोस्तों, राष्ट्र पुल्लिंग शब्द है। राष्ट्र क्या है? पुल्लिंग शब्द है। रक्षा भी क्या दोस्तों? रक्षा भी आपका स्त्रीलिंग शब्द है। रक्षा और योग्यता भी स्त्रीलिंग शब्द है। तो जो सही जवाब है दोस्तों क्या हो जाएगा? राष्ट्र हो जाएगा। देश शब्द भी क्या दोस्तों? पुल्लिंग होता है, ठीक है।
आगे देखिए, कव्वाली शब्द में कौन सा लिंग है दोस्तों? तो कव्वाली अच्छी होती है ना कि अच्छा कव्वाली, हमेशा कव्वाली क्या होती है? अच्छी कव्वाली, तो अच्छी की वजह से दोस्तों कव्वाली शब्द क्या हो जाएगा? याद रखेंगे ये स्त्रीलिंग हो जाएगा। इसी तरह से गीत, अच्छी गीत, ठीक है, अच्छी गीत, गीत शब्द भी क्या हो जाएगा दोस्तों? ये भी स्त्रीलिंग हो जाएगा। लेकिन गान शब्द क्या हो जाएगा दोस्तों? गान शब्द क्या है? गान शब्द क्या हो जाएगा? पुल्लिंग हो जाएगा, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। इनमें से कौन सा वाक्य संदेहवाचक वाक्य है? जहां संदेह हो, दयाशंकर शिवपुर में रहता है, राजेंद्र आलमपुर में रहता है, शायद सुरेंद्र इगतपुरी में रहता है। शायद दे दिया ना, इसी शायद से क्या पता चला कि ये संदेहवाचक वाक्य है, यहां संदेह का बोध हो रहा है, ठीक है। शायद पिताजी आएंगे, शायद माताजी खाना बना रही होंगी, तो वहां क्या हो जाएगा? संदेह वाला बोध हो जाएगा, ठीक है। देखिए Study91 के प्लेटफॉर्म से बहुत सारी किताबें लॉन्च की गई, ये किताबें परीक्षा के लिए भी हैं, अलग-अलग परीक्षाओं के लिए और अलग-अलग जो है सब्जेक्ट के लिए भी किताबें हैं दोस्तों, दोनों चीजें हैं। आप चाहें तो हमारे प्लेटफॉर्म से परचेज कर सकते हैं। हमारा नंबर है, स्पेशल नंबर है six three five triple zero nine one nine one. कहीं कोई डाउट है, कोई समस्या है तो आप संपर्क हमसे कर सकते हैं, ठीक है। फिलहाल आज का सेशन दोस्तों ही समाप्त होता है। उम्मीद करता हूं अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा दोस्तों तो प्लीज वीडियो को आप शेयर करिएगा। जो जो सवाल मैंने दिया था मैं आपके कमेंट जरूर पढ़ूंगा, इसलिए आप रिप्लाई जरूर दीजिएगा, ठीक है। ये देखने के लिए ही मैं सवाल दे रहा था कि भाई मैं पढ़ाते जा रहा हूं तो आप भी मन से पढ़ रहे हो या फिर मेरा ही सारा फर्ज है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। मिलते हैं दोस्तों अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। जय हिंद, जय Bharat, thank you, thank you so much.